Hello to all my beautiful souls, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। एंड डियर फ्रेंड्स, आज मैं फिर से एक candlewaxreading लेकर आई हूँ सभी के लिए। और डियर फ्रेंड्स, ये जेंडर फ्री रीडिंग है, जेंडर फ्री रीडिंग है, फिर से कह रही हूँ, timelessreading है और generalreading है। ये सभी से रेजोनेट करे ऐसा पॉसिबल नहीं है, लेकिन आपसे थोड़ा बहुत पार्ट उसका ज़रूर रेजोनेट करेगा और जितना भी आपसे रेजोनेट करता है उसको रख लीजिए, बाकी को जाने दीजिए। एंड डियर फ्रेंड्स, ये मेल फीमेल सभी देख सकते हैं, यहाँ पर सिर्फ एनर्जीज़ की बात होती है, तो एक ओपन माइंड रख के ये रीडिंग को देखना है। और देखेंगे हम इस रीडिंग में कि आपके पर्सन का नेक्स्ट मूव क्या होने वाला है, क्या लेने वाले हैं नेक्स्ट मूव, उनका अगला कदम क्या होगा आपके लिए। Thank you divine, thank you angels, thank you so much universe, thank you so much God, thank you so much spirit guides. Please बताएँ हमारे जो भी व्यूअर्स हैं उनके पर्सन का अगला कदम क्या होने वाला है। Thank you, thank you spirit guides, thank you. Dear friends, यहाँ पर जो सबसे पहले आकृतियाँ उभर कर आई हैं वो दो डव की हैं, दो डव हैं यहाँ पर, उसके बाद हाफ मून है। तो कहीं ना कहीं आपके पर्सन आपको अपना कंपेटेबल मानते हैं, उनको ये लगता है कि आपके अलावा और कोई भी नहीं है जो उनके कंपेटेबल हो, या फिर आप उनके समकक्ष हो, या फिर यूँ कहें कि आप उनकी लाइफ का वो मिसिंग पीस हो, वो पजल हो कि जिसके होने से ही उनकी लाइफ कंप्लीट होती है। तो आपको वो अपनी लाइफ का वो मिसिंग पार्ट मानते हैं, वो मिसिंग पीस मानते हैं, जिसकी वजह से वो अपने आप को कंप्लीट फील करते हैं या करती हैं। बेशक वो ये चीज़ें आपको कभी बताएँगी नहीं। कुछ बातें ऐसी होती हैं कि ये लोग बताना ज़रूरी नहीं समझते हैं अपने पार्टनर को। तो यहाँ पर जो एनर्जी निकल कर आ रही है वो यही है कि वो आपको अपना खोया हुआ पीस मानते हैं, या फिर यूँ कहें कि कभी-कभी उनको बचपन से ही चीज़ फील होती हो कि उनकी सोल में कुछ अधूरापन है, वो अधूरे हैं, लेकिन आपसे मिलने के बाद उनको ये लगा हो कि वो पूर्ति हो गई है, जो अधूरापन था वो ख़त्म हो गया है और यही वो मिसिंग पीस है मेरे सोल का जो मुझे अब मिला है।
यहाँ पर जो आकृति बनी हुई है वो मेल फीमेल की बनी हुई है और दोनों एक दूसरे को किस करते हुए दिख रहे हैं। तो डियर फ्रेंड्स, हो सकता है कि बहुत जल्द बहुत से जो व्यूअर्स हैं उनका यूनियन होने वाला हो, या फिर उनके पार्टनर अभी ये सोच रहे हैं कि आपसे मिलेंगे। तो बहुत से हमारे जो व्यूअर्स हैं उनके पार्टनर का अगला कदम यही होने वाला है कि वो आपसे मिलने के लिए आने वाले हैं, या आपसे मिलने के लिए पूछेंगे, या आपसे कांटेक्ट करेंगे कि उनको आपसे मिलना है, क्योंकि उनकी एनर्जी बहुत ज़्यादा मिसिंग की एनर्जी है। बेशक उनको ये लगता है कि मिलने पर आप उनसे गड़े हुए मुर्दे उखाड़ोगी, लेकिन वो फिर यही सोचते हैं कि मैं बड़े प्यार से उससे बोलूँगा कि चल यार मिट्टी डाल इन सब पे, छोड़ दे जो पीछे हुआ, आगे बढ़ते हैं अच्छी भावनाओं के साथ। तो अभी उनकी जो नेक्स्ट मूव का है वो यही है, वो यही सोच रहे हैं कि आपसे मिलना है। अपनी नादानियों के लिए बड़े शर्मिंदा हैं। नादानियाँ उन्होंने बहुत की हैं आपके साथ। आप एक मैच्योर लेवल पर थे और वो अपने आप को पता नहीं कहाँ का शहंशाह समझते थे, तो बचते थे, बचते थे, भागते थे आपसे। रनर और चेजर की सिचुएशन चल रही थी पास्ट में, लेकिन अब अपनी उन्हीं आदतों पे या अपनी उन्हीं हरकतों पे बड़ा हंसते हैं। यहाँ पर किसिंग की बहुत एनर्जी दिख रही है। हो सकता है कि या तो हमारे जो व्यूअर्स हैं वो इस एनर्जी में हैं अभी, या फिर उनके पार्टनर इस एनर्जी में हैं। तो उनका जो अगला कदम है डियर फ्रेंड्स आपकी ओर यही होने वाला है कि वो आपको अप्रोच करने वाले हैं। बहुत से व्यूअर्स जो अपने कर्मा से निकल रहे हैं, कर्मा का बैगेज जो कंप्लीट कर चुके हैं, उनके लिए अगला जो नेक्स्ट उनका कदम है वो उनकी तरफ यही होगा कि वो उनसे मिलने आने वाले हैं। सोच रहे हैं कि आपका सामना कैसे करेंगे, कैसे आपसे नज़रें मिलाएंगे। कुछ तो कुछ हमारे व्यूअर्स ऐसे भी हैं यहाँ पर जिनके पार्टनर भी सोच रहे हैं कि वो घुटनों के बल बैठकर उनको बोलेंगे कि I am sorry. उनको ये बात एहसास हो रही है कि सच्चा प्यार क्या होता है और सच्चे प्यार के लिए वो घुटनों तो क्या ज़मीन पर लौटकर साष्टांग भी कर लेंगे, ऐसी उनकी एनर्जी है।
आपकी फ़ोटो को बड़ा देख रहे हैं भैया, बहुत मिस कर रहे हैं तो फ़ोटो तो देखेंगे ही। सोशल मीडिया पे स्टॉकिंग चल रही है और कहीं ना कहीं आपके कुछ फ्रेंड्स हैं जो करीबी या फिर दूर के फ्रेंड्स से भी यह कहा जा रहा है कि भाई पता लगाओ चल क्या रहा है लाइफ में, ये जानने की कोशिश की जा रही है। भाई अब जानने की कोशिश क्यों है, जब हमारी लाइफ में जब होते हैं ये लोग तब इनको कहाँ सुरखाब के पर लगे होते हैं, तब उनको वैल्यू समझ में नहीं आती हम लोगों के इमोशंस की। हमारे जो व्यूअर्स हैं बहुत से, तो उनकी अब विश फुलफिलमेंट होने वाली है डियर फ्रेंड्स। आप लोगों को मन में शांति ज़रूर मिलेगी। यहाँ पर फ़िश की एनर्जी भी बन रही है, फ़िश की आकृति बन रही, तो आप लोगों की लाइफ में मनी अबंडेंस भी आने वाला है डियर फ्रेंड्स। बहुत से व्यूअर्स कुछ ना कुछ अचीवमेंट ज़रूर करेंगे, या तो अपनी जॉब में उनको प्रमोशन मिलने वाला है या फिर उनके किसी फाइनेंसेस में कुछ ना कुछ ग्रोथ होने वाली है, ऐसी यहाँ पर एनर्जी है। आपके पर्सन आपको आजकल बहुत ज़्यादा खूबसूरत समझने लगे हैं। उनको लगता है कि आप पहले से ज़्यादा मैच्योर हो गई और मैच्योर होने के साथ ही आपकी खूबसूरती भी बढ़ी है। या तो बहुत सारे व्यूअर्स हमारे जो हैं वो ऐसा करने लगे हैं कि अब वो किसी और पर ध्यान ना देकर खुद पर फोकस कर रहे हैं, खुद की ब्यूटी को लेकर कॉन्शस हैं। और जो मेल हैं यहाँ पर वो अपनी पर्सनालिटी को लेकर कॉन्शस हो रहे हैं। हो सकता है कि उन्होंने जिम ज्वाइन किया हो, हो सकता है कि हमारे बहुत से मेल व्यूअर्स ने कोई ना कोई फिज़िकल एक्टिविटी ज़रूर ज्वाइन की है, जिसकी वजह से लोग उनको अट्रैक्टिव नज़रों से देखने लगे हैं या फिर यूँ कहें कि उनकी ओर अट्रैक्ट होने लगे हैं। और आपके पर्सन को यही चीज़ सबसे ज़्यादा खल रही है। हो सकता है कि उनके किसी फ्रेंड ने उनसे आपकी तारीफ़ की हो, या फिर जो हमारे यहाँ पर मेल व्यूअर्स हैं उनकी जो पार्टनर है उनसे उनकी किसी फीमेल फ्रेंड ने आपकी तारीफ़ की होगी, भाई बंदा तो अब बहुत हैंडसम दिखने लगा है, पहले से जिम विम ज्वाइन किया है या कोई और फिज़िकल एक्टिविटी करने लगे हैं। तो ये देखकर उनको और ज़्यादा जलन हो रही है, अंदर ही अंदर कुढ़न हो रही है। हालांकि वो इस चीज़ को शो नहीं कर रहे हैं किसी से भी कि अंदर आग लग चुकी है मिलने की, आपके पीछे दौड़ने की, लेकिन अपने आप को पूरी तरह से बैलेंस दिखाने की कोशिश है। दिखाओ भाई दिखाओ, कितने दिनों तक बैलेंस में रहेंगे हम भी देखते हैं और हमारे व्यूअर्स भी देख रहे हैं।
कुछ को तो कुछ जो व्यूअर्स हैं हमारे, उनके पर्सन के मन में तो ये आ रहा है कि काश उनमें उड़ने की क्षमता होती तो वो उड़कर हनुमान जी की तरह से आपके पास पहुँच जाते। कुछ ये सोच रहे हैं कि अगला अगला जो मूव है उनका यही होना चाहिए कि आपके पास आएँ, आपको वो अपना दिल खोल कर दिखाना चाहते हैं कि देखो इसमें सिर्फ तुम ही तुम हो, कोई और नहीं। एक सॉन्ग के बार-बार बोल मुझे सुनाई दे रहे हैं, तुम्हारे सिवा कुछ ना चाहत करेंगे कि जब तक जिएंगे मोहब्बत करेंगे। डियर फ्रेंड्स, ज़रूर देखिएगा ये सॉन्ग, इसमें आप लोगों के लिए कुछ ना कुछ मैसेज ज़रूर होगा। और आपके पर्सन शायद ये वाला सॉन्ग बहुत सुनते हैं आजकल, बड़ी क्रेविंग चल रही है उनके अंदर, उनकी सोल के अंदर आपको देखने की, आपको मिलने की। उनका अगला कदम यही होने वाला है कि वो किसी न किसी तरीके से आपको अप्रोच करने की कोशिश करेंगे या आपके बारे में कुछ ना कुछ जानने की कोशिश करेंगे किसी भी अपने ख़ास फ्रेंड के ज़रिए। और डियर फ्रेंड्स, अगर ऐसा होता है तो प्लीज़ मुझे बताइएगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में। बहुत से जो व्यूवर्स हैं हमारे, उनके पर्सन की जो करंट एनर्जी है, जो उनका नेक्स्ट मूव है ना, वो यही दिख रहा है कि उनको ऐसा लग रहा है कि उनको दोबारा से आपसे प्यार हो रहा है, दोबारा से वो आपकी लाइफ में आ रहे हैं, सब कुछ उनको नया नया लग रहा है। उनको ये लग रहा है कि अभी तक जो चल रहा था उनके साथ शायद वो नींद में कर रहे थे, उनको पता ही नहीं उनके साथ ही सब कैसे हुआ, उन्होंने क्या किया, क्यों किया, कैसे किया, कब किया, ऐसी चीज़ें सोच रहे हैं। बहुत जल्द आपके पास आने वाले हैं। तो डियर फ्रेंड्स, ये है आपके पर्सन का नेक्स्ट मूव। कैंडल भी मेरी ख़त्म हो रही है, मैं रख रही हूँ कैंडल को। आई होप कि आपको रीडिंग पसंद आई हो। डियर फ्रेंड्स, रीडिंग पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब माय चैनल। और अब मैं आपके लिए एक स्पेशल चीज़, आपको पता है सबको क्या करने वाली हूँ, जी हाँ, मैसेज निकालने वाली हूँ। उनकी तरफ से आपके लिए क्या चैनल मैसेजेस हैं वो निकालने वाली हूँ। Thank you. And dear friends, अगर कोई भी रिपीट मैसेज आया उनका जो अभी तक निकल चुके हैं उनमें से, तो मैं नहीं लूँगी। Thank you divine, thank you angels, thank you spirit guides. मेरे व्यूअर्स के लिए उनके पर्सन के क्या चैनल मैसेज हैं प्लीज़ बताएं। Thank you.
Thank you, thank you, thank you. I love the way you love me. वो आपको जिस तरीके से आप उनको प्यार करते हो वो उसको बहुत अप्रिशिएट करते हैं। There is only one you. वाह, मतलब इतना सब कुछ करने के बाद अब मन में यही है, there is only one you, वहाँ सिर्फ आप ही हो। ये होना ही था, सच्चे प्यार के अलावा और किसी की हिम्मत है कि कोई टिक जाए। I love your eyes, thank you. आपको आप आपके पर्सन को आपकी आंखें बहुत अच्छी लगती हैं। You are precious, तो आप उनके लिए बहुत प्रीशियस हो, बहुत कीमती हो, बट आपको शायद बताते नहीं हैं, या कभी हो सकता है कि जब आपका उनसे चल रहा हो अच्छा तब उन्होंने बताया हो आपको कभी। There is no other woman in the world like you, तो आपकी तरह से कोई भी औरत नहीं है इस दुनिया में, ऐसा वो कह रहे हैं। वाह, अप्रिशिएट करिए। I love the way you make me feel, तो भाई आपने उनको कैसे प्यार किया, उन्होंने क्या फील किया, ये मैं तो नहीं जानती हूँ, बट उनका मैसेज है, आप पढ़ लीजिए। I love the way you make me feel. I love when you smile, तो आपकी स्माइल को बहुत बहुत पसंद करते हैं। No one matters but you, उनके लिए उनकी लाइफ में कोई भी मैटर नहीं करता है, सिर्फ और सिर्फ आप। I love your touch, ये कल भी आया था शायद मैसेज। बार बार हो सकता है आपके साथ के कुछ मोमेंट्स उनको बार बार याद आ रहे हैं, आपका टच उनको बार बार फील हो रहा है किसी न किसी तरीके से। हो सकता है कि आप लोग उनसे फाइव डी में कनेक्ट होते हो, या आपकी सोल रात को जाती हो, उनको टच करती हो, उनको फील होता हो कि आप उनके पास हो। तो ये यही मैसेज है, I love your touch, you complete me. तो डियर फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको बताया भी था कि उनको ये लगता है कि उनकी लाइफ का जो पजल है आप उसका मिसिंग पीस हो, तो ये उन, उनका मैसेज भी है आपके लिए कि यू कंप्लीट मी, तो आप ही हो जो उनको कंप्लीट करती हो, देखिए या करते हो, ये निकल कर आ गया है message. Thank you for forgiving me, तो वो कह रहे हैं कि मुझे माफ़ कर दो, अगर आपने उनको माफ़ कर दिया है तो उसके लिए थैंक यू बोल रहे हैं, अगर आपने माफ़ नहीं किया है तो उसके लिए पहले से ही एडवांस में थैंक यू बोल रहे हैं कि जब वो एडवांस में आपको थैंक यू कहेंगे तो आप खुद ही उनको माफ़ कर दोगी।
Your kindness and super care always make me wonder. तो आप बहुत काइंड हो, बहुत नर्चर हो, आप उनको बहुत पैम्पर करते हो और बहुत ख्याल रखते थे उनका, इसीलिए वो हमेशा आपके लिए वंडर फील करते हैं कि कैसे मुझे तुम मिल गई, किस्मत पे आए ना यकीन। I can't live without you, तो आपके बिना रह नहीं सकते हैं, बट अभी रह रहे हैं वो क्या है, I can't live without you, तो आपके बिना नहीं रह सकते हैं, ऐसा कह रहे हैं। I want a lifetime with you. तो डियर फ्रेंड्स, ये मैसेज शायद कल परसों भी आया था और उनकी ये ख्वाहिश है, उनके दिल की ये इच्छा है जो उनकी बनी हुई है हमेशा ही कि वो आपके साथ पूरी लाइफ स्पेंड करना चाहते हैं, लाइफ टाइम आपके साथ रहना चाहते हैं। When you feel alone, look between your fingers and feel where my fingers. तो वो ये कह रहे हैं कि अगर आप कभी ऐसा फील करें कि आप अकेले हैं तो आप ये सोचिएगा कि आपका जो हाथ है, आपके हाथ में उनका हाथ है, सारी जन्नतें आपके साथ हैं। ये मुझे गाना याद आ गया आमिर खान की मूवी का। I don't have all of the words to express how much you mean to me. तो वो उनके पास वर्ड्स नहीं हैं डियर फ्रेंड्स, शब्द नहीं है उनके पास ये डिस्क्राइब करने के लिए कि आप उनके लिए कितने ज़्यादा ख़ास हो। Last but not the least, you are an angel. ये बात तो सच है, मैं भी कहती हूँ कि मेरे व्यूअर्स एंजल हैं, मेरे जितने भी व्यूअर्स मुझसे जुड़े हुए हैं सबका ऑरा एंजलिक ऑरा है, ये मैं भी कहती हूँ डेफिनेटली। तो डियर फ्रेंड्स, थैंक यू, आपने अपना कीमती समय हमें दिया, वीडियोस को देखा। और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो डियर फ्रेंड्स तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और अगर आप पहली बार आए हैं मेरे चैनल पर तो डियर फ्रेंड्स सब्सक्राइब तो बनता ही बनता है, एक लाइक ज़रूर चिपकाइएगा रीडिंग अच्छी लगे तो, और बताइएगा कि आपको और किस टॉपिक पर रीडिंग्स चाहिए। तो आज की रीडिंग मैं यहीं पर क्लोज करती हूँ और स्टे हेल्दी स्टे ब्लेस्ड। मेरी शुभकामनाएं हैं सभी के लिए जो भी सेपरेशन मोड में हैं कि बहुत बहुत जल्द आपको आपका पार्टनर मिले, आप लोग happy moments happy life spend करें एक दूसरे के साथ। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ रीडिंग को बंद करती हूँ। Thank you, bye, take care, love you all.